So, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पलाश रहा है और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है स्टूडेंट खबरी के इस नए वाले वीडियो में जैसे कि आपको मालू मैं यार मैं पलाश रहा है हर वीडियो में आपके लिए कुछ ना कुछ नया लाता रहता हूँ और यह जो स्टूडेंट खबरी है ना यह इंडिया का ऐसा पहला न्यूस चैनल है जो स्टूडेंट के लिए एकाडमिक से रिलेटेट सारी खबर लाता रहता है और लेटेस्ट अपडेट्स अपग्रेडेशन लाता रहता है आपको मालु में कि यार अब पलाज भाई यहां तो पलाज भाई इस वाले वीडियो में भी कुछ ना कुछ नया लाए होंगे तो यार इस वाले वीडियो में आपके लिए RV Engineering College Bangalore के बारे में लेके आया हूँ बट अगर आप चैनल पे नए हो तो सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजेगा ताकि यार कोई नया वीडियो आए ना तो उसके बारे में पॉप अप नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पे पहले ही आजए और आप उस वीडियो को देखने में लेट ना हूँ ठीक है चलिए वीडियो की शुरुवात करते हैं और अंते तक वीडियो में मेरे साथ बने रही हैगा मैं आपको इस चीज का वादा करता हूँ कि यार पूरा ग्यान दूँगा आपको आरवी कॉलेज के बारे में अब बात करते हैं कि आरवी कॉलेज बैंगलोर का फुल फॉर्म क्या है तो ये है राष्ट्रिय विद्धाले College of Engineering बैंगलोर अब ये कहां पर है ये हैं बैंगलोर करनाटका इंडिया में अब बात करते हैं इस college के बारे में आगे तो यार तो यह जो college है ना यह college एक private technical college है ठीक है अब मैं आपके इस college के बारे में बात करने से पहले आपको यह बता देना चाहता हूँ कि इस college का establishment कब हुआ था तो इस college का establishment है वो है 1963 का साथी साथ इस college में 11 departments है engineering के लिए एक architecture school है साथी साथ master of computer application का भी एक अलग department है ठीक है अब बात करते हैं इस college के affiliation के बारे में कि यार इस college को कहा कहा से affiliation मिला हुआ है तो इस college को total तीन जगा से affiliation मिला हुआ है चलिए मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ सबसे पहला जो इसको affiliation मिला हुआ है वो इसको मिला हुआ है NBA के दौरा जो दूसरा मिला हुआ है वो है AICTE के दौरा जो तीसरा है वो है विश्व सरहिया टिक्नलोजिकल यूनिवर्सिटी के दौरा ठीक है अब बात यह हो गई कि ये तो हुए इसके affiliation की बात अब बात करते हैं इसमें आगे कि यार इस campus में क्या क्या है ये campus कितने area में spread है और अगर आपको वहां तक पहुचना है तो आप किस-किस medium से travel कर सकते हैं आप वहां तक कैसे पहुचेंगे तो यार जो इसका campus है वो टोटल 51 acres में फैला हुआ है टोटल 51 acres में spread है काफी अच्छा area है इसका ठीक है अब बात करते हैं कि अगर आप Bangalore से रहने वाले हैं तो आपको मालूम होगा कि यार ये college जो है ये कहां पर है Bangalore में but for example अगर आप किसी और city से जाते हैं तो आपको अगर आप railway station पर पहुशते Bangalore railway station पर जो वहां से आपको total 15 km travel करना पड़ेगा अगर आप by flight जाते हैं एरपोर्ट से आपको 15 km की जगा अब आपको 13 km travel करना पड़ेगा क्योंकि ये एरपोर्ट से 13 km की दूरी पर हैं अब बात करते हैं कि यहां पर teacher और students का आपस में ratio क्या है फोर अपना क्या बोलते है post graduation और उसके बाद under graduation दोनों के बारे में बात करेंगे तो for UG की अगर हम बात करें तो 1-12 का ratio है और for PG के बात करें तो 1-13 का ratio है अब और इस college के बारे में आगे बात करें तो अब बात करो इस college के बारे में आगे तो यार इसका किन-किन के साथ collaboration है कौन-कौन सी industry के साथ इस college का collaboration है उस बारे में हम बात करते हैं तो देखें यह जो university है इसका यह जो college है मतलब इसका कई सारी universities और company के साथ tie up है ठीक है और कहां कहां tie up है इंडिया में तो है ही है साथी साथ United States, Germany, South Korea और Singapore में भी है अब बात करते हैं कि आर यह आपको क्या provide करते हैं यह आपको dual degree भी provide करवाते हैं different institution like मैं आपको वो सारे institution का नाम बता देता हूँ like Koyang University जो की South Korea में है साथी साथ अपना क्या बलते है West Virginia University जो की अपना United States में है ठीक है University of Sydney जो की Australia में है और इसी कई सारी universities हैं जिनके साथ इनका tie up है अब बात करते हैं कि इसी कौन सी IT companies हैं जिनका इनके साथ tie up है तो वो है विपरो हो गई TCS हो गई ठीक है कॉनिजेंट हो गई आपने कई बार आपने देखा होगा कि आप जो graphics use करते हैं उसमें बहुत famous जो company है वो है Nvidia वो भी उनके साथ इनका काफी अच्छा tie up है तो क्या क्या प्रोवाइड की जाती है अगर आप ऐसा स्टूडेंट है और आपको इस college में एड्मीशन ले चुके हैं तो आपको यहां पर कौन-कौन सी facilities प्रोवाइड की जाती है तो यहार देखिए यहां पर आपको cafeteria मिलता है साथी साथ लाइबरेरी मिलती है वाइफाइ मि अगर आपको money transaction करना है तो उसके लिए आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूद निया आपको वहीं पर banking के facility मिलती है ठीक है साथी साथ अब अगर मैं आपको आगे बात करूँ तो उससे पहले मैं आपको यह बता देता हूँ यहां पर एक बहुत अच्छी library की भी facility है आपको क्याँ आप बात करएंगे हैं कि आपको यहां पर कौन कौन से course offer कि है जाते हैं कि ऑविसी बात है कि अकर आप यहां पर admission ले रहे हैं तो यहार आपको एंजिनेरिये में Con Northwest और आपको आपको जरूरी यह पता चुले कि अपर क्यों कौन si stream मिलती है तो आपको बता देताहू Electronics and Communication Engineering साथी साथ यहाँ पर आपको मिलती है Electrical and Electronics Engineering देखिए आपको कई सारी streams मिल रही है यहाँ पर सो यार आप बात करते हैं अगर आप इस college में admission लेना चाहते हैं तो उसके लिए क्या procedure आपको follow करना पड़ेगा तो देखिए admission लेने के लिए आपको सबसे पहले तो इनकी website पर जाके वहाँ पर आपको online apply करना पड़ेगा साथी साथ अब आपके जो numbers है वो कौन-कौन से entrance exam है जिसके number आपके consider होते हैं तो यहाँ पर इस college में जो आपके number considered होंगे वो होंगे JEE means के साथी साथ K set के ठीक है उसके बाद comment के के तो यह जो सारे entrance exam है इससे जो आप number gain करेंगे वो आपके consider किये जाएंगे अब बात करता हूँ मैं कि यार इस college का fee structure कैसा है तो fee structure से पहले मैं आपको यह बता देना चाहता हूँ कि जो आपके 12th में PCM के marks होंगे जो percent होंगे वो 60% के अबब होने चीए तभी आप इस college में admission लेने के लिए eligible है वरना आपको admission नहीं मिलेगा ठीक है अब मैं आपको एक बात और बताता हूँ कि यार इसका fee structure तो जो fee structure है वो है more it is about 5 lakhs per annum जिसमें आपकी hostel fees considered की जाएगी ठीक है प्लेसमेंट से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहते हूँ कि इसमें कंपनिया कौन-कौन सी आती है देखिए इसमें Adobe आती है Cisco आती है अपना NVIDIA आती है L&T आती है चीए अडानी गुरूप आता है जो बहुत ही नामी ग्रामी गुरूप साना इसमें रिकूटमेंट के लिए जाते हैं प्लेसमेंट प्रोवाइड करते है अब इससे जब इतने बड़े-बड़े ब्रांट और इतने बड़े-बड़ी कंपनी इसमें आ रही है तो यार अब बात करते है कि इसका आवरेज पैकेज किता है तो यह जो college यह आपको average package offer करता है approximate 10 lakhs per annum का like guys imagine जो आपको यहाँ से average package मिल रहा है वही 10 lakhs per annum का मिल रहा है और जो maximum हो जो highest package जाता है इस college का वो जाता है 37 lakhs per annum like guys can you imagine इतना अच्छा rate है यहाँ पर package का और इतनी अच्छी अच्छी company आती है तो यहाँ से आपको opportunities बहुत मिलने वाली है तो यहाँ से आपको opportunities बहुत मिलने वाली है यह जो मेरा पूरा वीडियो था यह था मेरा RV College Bangalore के उपर आशा करता हूँ आपको यह वादा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर अभी भी कोई ऐसे points हो जो मैं cover नहीं कर पाया हूँ तो नीचे comment section में ज़रूर बता देना अगले वीडियो में मैं कोशिश करूँगा उनको जबरूर cover करूँ ठीक है अगर आप इस channel पे नहीं होना तो like ज़रूर कर देना और subscribe ज़रूर कर देना और यार साथ में आपने comment में review ज़रूर बता देना ठीक है so thank you for watching this guys video thank you from my side and thank you from student khabri